इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में 5.6 मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक आया है। इस भूकंप के कारण लगभग 200 लोगों की मौत हो गई है और हजार से ज्यादा लोग घायल हैं। अभी भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो मलबे के अंदर दबे हुए हैं और इंडोनेशियन गवर्नमेंट लगातार ये कोशिश कर रही है कि कैसे भी करके उन्हें बचाया जा सके। देखिए, जब भी किसी देश के अंदर भूकंप आता है तो उस देश के इंफ्रास्ट्रक्चर को पूरी तरीके से तबाह कर देता है और जान और माल का नुकसान तो होता ही है। अब भूकंप आने के कारण इंडोनेशिया की सरकार की मुश्किलें और भी ज्यादा लगातार बढ़ती जा रही है, क्योंकि ये समझ में नहीं आ रहा है कि कितने लोग अभी भी दबे हुए हैं। क्योंकि जब ये भूकंप आया उस समय पर स्कूल्स भी चल रहे थे, इसके बाद भूकंप के कारण लैंडस्लाइड भी हुआ जिसके कारण बहुत सारी बिल्डिंग्स गिर गई है और लोग अभी भी दबे हुए हैं। जो मैग्नीट्यूड था इस भूकंप का, जो तीव्रता थी वो 5.6 थी रिएक्टर स्केल के ऊपर, जो कि बहुत ज्यादा है। ये डिजास्टरस होती है क्योंकि इंडोनेशिया जैसे देश में जो कि पैसिफिक रिंग ऑफ फायर के अंदर ही आ रहा है, वहां पर भूकंप लगातार आते रहते हैं और इस बार ये भूकंप फिर से आ गया और इस बार काफी ज्यादा लोगों की डेथ हुई है। अब देखिए न्यूज क्या है, न्यूज ये सुबह आई थी। न्यूज कुछ इस तरीके की थी कि इंडोनेशिया के अंदर अर्थक्वेक आया और एक 162 डेथ हो गए हैं। अब देखिए जब ये न्यूज आई थी उस समय पर 162, एक सौ बासठ लोगों की मृत्यु हुई थी, पर धीरे धीरे लगातार ये आंकड़ा बढ़ता जा रहा है और जो इसका मैग्नीट्यूड था, जो तीव्रता थी भूकंप की, वो थी 5.6 रिएक्टर स्केल के ऊपर। देखिए इंडोनेशिया जो है वो एक ऐसी कंट्री है जो ऑलरेडी डेवलपिंग स्टेज के अंदर है और ऐसे समय पर जब कोई नेचुरल कैलामिटी हो जाती है, अर्थक्वेक आ रहा है, तो बड़ी प्रॉब्लम आ जाती है इन कंट्रीज के लिए, क्योंकि कंट्रीज वैसे ही कोविड नाइनटीन के बाद अपनी इकोनॉमी को बूस्ट करने में लगी हुई है। अब यहां पर बात की जाए कि किलिंजर ये मेजर सेंटर था जहां से भूकंप जनरेट हुआ है, जहां पर अर्थक्वेक आया है और इसके बाद ये पूरा एरिया अर्थक्वेक की चपेट में आ गया। देखिए जब भी भूकंप आता है तो सिर्फ उस जगह पर इंपैक्ट नहीं होता, आसपास का काफी लंबा एरिया वो कवर कर लेता है और बहुत ज्यादा डिस्ट्रक्शन क्रिएट करता है। अब 5.6 मैग्नीट्यूड, इसका मतलब क्या होता है? भूकंप की जो तीव्रता है उसको मैग्नीट्यूड में नापा जाता है कि कितनी एनर्जी रिलीज करी है। ये स्केल है, इसी स्केल को कहा जाता है रिएक्टर स्केल। बेसिकली मैग्नीट्यूड नापने की है जिससे पता लग जाता है कि भूकंप की तीव्रता क्या है और वो कितना डिस्ट्रैक्शन क्रिएट कर सकता है। जैसे आप देखेंगे 1.0 से लेके अगर आप देखेंगे 2.0, 3.0, तो ये माइनर होता है, ये पता नहीं लगता, इतना ज्यादा आपको पता नहीं लगेगा भूकंप आ गया है, बट आपको पता भी नहीं लगता है कि भूकंप आया। पर अगर आप आगे देखते हैं कि 5.0 से लेके जब आप देखते हैं 6.0 तक, तो 5.0 तक तो मॉडरेट है, पर 5.0 से आगे जब आप देखते हैं 6.0 तक, तो ये स्ट्रांग में चला जाता है, मतलब भूकंप की तीव्रता काफी ज्यादा है। और यहां पर जो भूकंप आया है उसकी तीव्रता 5.6 मैग्नीट्यूड है, जो कि ज्यादा है, इसीलिए डिस्ट्रक्शन ज्यादा हुआ है और लोगों की मृत्यु भी हुई है, बहुत सारी बिल्डिंग्स वहां पर गिर गई है। और आप देखेंगे कि जो डिस्ट्रैक्शंस होते हैं, अब 7.0 में अगर आएगा मैग्नीट्यूड हुआ तो वो मेजर में चला जाता है, 8.0 से 10.0 तक जो आएगा तो वो ग्रेट के अंदर चला जाता है, मतलब बहुत ज्यादा डिस्ट्रक्शन ये क्रिएट करता है। आप मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर बताइएगा कि पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा तीव्रता का भूकंप कहां पर आया था, कहां पर अर्थक्वेक हुआ था जिसकी, जिसका मैग्नीट्यूड सबसे ज्यादा था पूरी दुनिया के अंदर, ये बताइएगा। जापान इसका आंसर नहीं है, इसके अलावा दूसरी जगह थी वो नाम बताइएगा। आगे हम बात करते हैं कि भूकंप आता क्यों है। देखिए, हमारा जो अर्थ है वो कई सारे टेक्टोनिक प्लेट से मिलकर बना है। जब भी प्लेट्स खसकती है, अपनी जगह को चेंज करती है, तो एक एनर्जी रिलीज करती है और ये एनर्जी वेव्स के फॉर्म में होती है। इन वेव्स को कहा जाता है सिस्मिक वेव्स। होता यह है कि जब भी इन प्लेट्स को सरकती है, जब भी प्लेट्स अपना प्लेस चेंज करती है तो बहुत सारी एनर्जी को रिलीज कर देती है और ये एनर्जी वेव्स के फॉर्म में अर्थ के सरफेस के ऊपर आती है। सिस्मिक वेव्स की बात की जाए तो ये दो तरह की होती है। पहली वेव होती है बॉडी वेव। इन्हें बॉडी वेव इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये अर्थ के अंदर ही ट्रैवल करती है। अब बॉडी वेव्स में भी दो तरह की वेव्स होती है। एक होती है प्राइमरी वेव। प्राइमरी वेव वो होती है जो कि सबसे पहले ट्रैवल करना शुरू करती, सबसे पहले रिलीज होती है, इसीलिए इसे प्राइमरी वेव कहा जाता है। इसकी खासियत ये होती है कि ये वेव बहुत ज्यादा फास्ट होती है और किसी भी मीडियम के थ्रू ट्रैवल कर सकती है, मतलब गैसियस मीडियम हो, लिक्विड हो या रॉक्स हो, किसी के भी थ्रू ट्रैवल कर सकती है। इसके बाद आती है यहां पर सेकेंडरी वेव। सेकेंडरी वेव्स की स्पीड थोड़ी कम हो जाती है और ये हर मीडियम के थ्रू ट्रैवल नहीं कर सकती है, बट ये रॉक्स के थ्रू, मतलब सॉलिड के थ्रू ट्रैवल कर सकती है। बट ये जो दोनों वेव्स है, प्राइमरी वेव्स और सेकेंडरी वेव्स, अभी भी ये अर्थ के अंदर ही है। पर इसके बाद जो अगली तरह की वेव्स होती है जिन्हें सरफेस वेव कहा जाता है, उसमें सबसे डिजास्टरस वेव होती है लव वेव, जिसे सरफेस, सरफेस वेव के नाम से भी जाना जाता है। अब होता यह है कि जब ये वेव अर्थ के ऊपर तक पहुंचती है, अर्थ के सरफेस तक पहुंचती है, तो ये डिस्ट्रैक्शन क्रिएट कर देती है और जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर है उसे गिरा देती है। अब अर्थक्वेक जहां से स्टार्ट होता है, मतलब जहां पर वो प्लेट सरकी थी, जहां से एनर्जी रिलीज हुई थी, उस जगह को कहा जाता है हाइपोसेंटर। और हाइपोसेंटर के जस्ट ऊपर होता है आपका एपिसेंटर। एपिसेंटर वो जगह होती है जहां पर सबसे ज्यादा डिस्ट्रक्शन होता है, सबसे ज्यादा डिस्ट्रक्शन एपिसेंटर पे ही होता है क्योंकि जस्ट हाइपोसेंटर के ऊपर होता है। हाइपोसेंटर जहां से एनर्जी रिलीज हुई है, यहीं से शुरुआत हुई है। और यहां पर अगर इंडोनेशिया की बात की जाए तो जमीन से लगभग 6.0 किलोमीटर नीचे ये हाइपोसेंटर था और एनर्जी भी इसलिए काफी ज्यादा रिलीज हुई है और सरफेस के ऊपर जो वेव्स आई है उनके झटके काफी तेज महसूस किए गए। अभी सिर्फ इंडोनेशिया के साथ नहीं, दुनिया के कई सारे देश ऐसे हैं जो कि अर्थक्वेक की समस्या से लगातार जूझते रहते हैं। भारत के अंदर भी अर्थक्वेक एक समस्या है। अभी हमने देखा था कुछ समय पहले कुल्लू के अंदर अर्थक्वेक के झटके महसूस किए गए थे। इसके अलावा दिल्ली में भी भूकंप के झटके महसूस किए गए थे, नोएडा में भी झटके आए थे। तो अर्थक्वेक लगातार एक समस्या बनता जा रहा है। अब ये मैप देखिए, इस मैप के अंदर आप देखेंगे कि भारत के अंदर भी जो हमारा एरिया है उसे अलग-अलग जोन्स में डिवाइड किया गया है। जोन्स में डिवाइड इसलिए किया जाता है ताकि समझ में आ सके कि कौन सा एरिया अर्थक्वेक प्रोन एरिया है। तो यहाँ पर इस मैप के अंदर आप देखेंगे कि इस कलर के अंदर जोन वन है, अगर आप यहाँ पर देखेंगे येलो के अंदर तो जोन टू है, अगर इसके बाद आप ऑरेंज में देखेंगे तो जोन थ्री है और रेड के अंदर जोन फोर हो जाता है। तो भारत भी इससे अछूता नहीं है। हम सभी को गुजरात में आया भूकंप अभी तक याद है और भूकंप बहुत ज्यादा डिस्ट्रैक्शन क्रिएट करता है। ये सिर्फ और सिर्फ लोगों की जान नहीं लेता है, उस देश की आर्थिक स्थिति को भी खराब कर देता है, क्योंकि भूकंप के बाद इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो पूरी तरीके से तबाह हो जाता है। तो ये पूरी न्यूज थी, इंडोनेशिया के अंदर ये भूकंप आया है और अभी भी लोगों को निकाला जा रहा है। हम सभी प्रार्थना करते हैं कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को बचाया जा सके, क्योंकि जान से बढ़ के कुछ नहीं होता है। चलिए मैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर मिलता हूं। आप सभी अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।